तो हेलो दोस्तो मैं हूँ चेतन बिड़र एंड आपको स्वागत करता हूँ लर्न भाई चेतन पर में लेकिया लोजिगल पोगांग सीजिस का पार्ट नमबर पोटी फाइड दोस्तो इससे पहले हम मैं 44 पार्ट कवर कर चुके लोजिगल प्रोग्रामिंग के मिन से हम सी पाइथन जाव में इन प्रोग्राम्स को बनाते हैं हमारे सिस्टम के अंदर जाकर उससे पहले हम करते एक्स्प्लेइन वहां पर वाइट बोट पर और यह जो 44 कोश्चन जो हमने कवर किये हैं यह आप स यह नहीं कर पाऊगे यह अगर आप लोजिकल प्रोग्रामिंग को करोगे तो आप इंटर्वू के एक कर सकते हो आज वीडियो लेकर आया हूं क्या राइट प्रोग्राम को प्रिंट काउंट ओफ ओल इवन नमबर से एंड ओड नमबर से बिटवीन टो टेंट तो हमें क्य 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 यहां रहां वेन लेकर 10 तक क्या है नमर है अब मुझे count करना है इसमें किते इवन नमबर है तरह समें किते इवन नमबर है एक, दो, तीन, चार, पाँच तरहा ऑपुट क्या आना चाहिए एक आना चाहिए मेरा क्या मैरा ओपुट आएगा क्या ओवन गा पर इस के अंदर मेरा मेरा ऑट नमबर एकड़ चाहर पांच तो वह कंड़ आएक मैरा तो यह थो मैंने एक्यूंट करना बर मेरे ड्वारा मुझा क्या गारवान Polansром सब्सक्राइन स्टीMA2 सिर्फ कुछ ने कठना है सिर्फ कुछ values change करना है और आप 1 से लेकर 100 तक या 200 लेकर 400 के बीच में किते इवन नमबर उनको अलग काउंट कर सकते हो और काउंट का मंदब क्या होता है जिसे एक ओट दो तीन चार पांच पांच क्या है ओड और पांच पॉर आइवन आइवन नमबर एंड ओड नमबर से इत्वında तो मैं आसा करता हूं १ूर्ट कोश्इन समझ चुके होंगे अब इसको हम क्या करतें तो दोस्तों इसको इसको तो आप वीडियो नमबर 37 & 38 वीडियो नमबर 37 & 38 देखी जाकर देखिए मैंने इसमें बताए कि एक फोर्लूप वर्क कैसे करता है तो मैं इस कोश्चन को किसके दोरा बना रहे हैं दोरा तो मैं क्या लिकूंगा यहाँ पर मैं लिकूंगा फोर कि आई को स्टार्ट को वन से आई जब तक छोटा है 11 से तब तक आई को क्या करते होंगा प्लस-प्लस अब देखो यह फोलूट चलेगा कित्ती बार 10 टाइक्स आई वन से स्टार्ट होगा यह उनली एक बार चलता है फिर जब तक आई 11 से छोटा रहेगा तब तक हम कहां आते रहेंगे करेंगे फिर इंक्रिमेंट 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 करेंगे फिर इंक् कि इवंण काॉंट कर दूंगा og count क्या rectummaac and काॉंट के निए कि मेरे इवन नमबर keeping ऑर लेकर 10 अरो कि युझा टेन तक में झने क्या लेल सीरो मैं दो वेरीबल लिए इसके मत गूंट, प्लस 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 देखो इवन काउंट प्लस प्लस लिख दूंगा हम यह लिख सकते हैं वरना पाइफन में आप कर रहे हो तो आपको क्या लिखना पड़ेगा आपको लिखना पड़ेगा इवन काउंट इस प्लस प्लस वन जो एक से क्या हो जाएं इंक्रीज हो जाएं मैंने बोला जब मारा इव नहीं चलेगा कौन चलेगा इल से चलेगा और इल से कब चलता है जब इव की कंडिशन क्या होती है फोल्स होती है आप इपल से इस प्रिवेश दूट्यों जाकर देख सकते हो तो इसमें क्या होगा यहां पर मैं लिखूँगा ओट काउंट प्लस प्लस जाइसका मतलब क्या होता है इसको अगर मैं डिटेल में लिखूँँ तो इसको कैसे लिख सकते है पाइथन में इंक्रिमेंट इंक्रिमेंट नहीं होता है तो वहां पर क्या लिखेंगे मतलब क्या होता है इसको उड्काउंट में क्या हो जाएं अशाइन हो जाए देखो अब मैं इसको ड्राइरा अटर कि बताता हूं यह हमारा प्रेंगा इवन आंट में इवन नम्र्स को काउंट करेगा मैंने बोला आई में 1 से लेकर 10 तक सारे नंबर्स आएंगे कैसे आएंगे वीडियो आपर 38 में जाके देख सकते हो अब 37 में देख सकते हो और आपको फोल्डू बाता है तो अच्छी बात है तो यहां पर सबसे पहले क्या आएगा आई में 1 आएगा तो 1 आएगा नहीं क्या चलेगा और 1 क्या है ओट कांट क्या हो जाएगा प्लस प्लस तो ओट कांटि मेल्य क्या हो जाएगी उता मेरे मफ्यंक्स और यक्थ एक बनाया मैंने ओट गट काउंट इनिशन इसे फोल मिस्टार्ट तो क्या होगा जब आई भगए आई तो फॉण चलेगा क्या नहीं वहाइब ऑब नर्गराइब क्या नमबर तो ऑट काउंट क्या होगा डूर्ट मैं अगली बार आई-डाएगा लुए होगी तू प्लस प्लस क्या हो जाएगा फिर अगली बार आएकल कम चलेगा और इस बार इस बार 5 उब तो प्लेस प्लेस्त क्या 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 पर एक था क्या शॉत उच्भालूInstitc हंगे हम जाएंगे कंक्न क्या क्या होग तो एक स्दाइक हम जाएंगे इंक्रेन सोग होगी सब्क्राइब GK सब्सक्राइब का एक रिगया गएक प्लस जोगा में तो मैं तो जब मेरा आए में इवन नमबर आएगा तब इवन काउंट इंक्री ऀगा जब बाहनेकि नाइक हम प्लस हो क्लोंगा देखना की बास की बात की हुथ तो आप पर ऐखन के बात देखना अग्या इसे आपको करके देखना है क्या 4 का 2 से क्या लाना मोडलस यानि 4 में 2 से दिवाइट देना है और यहाँ पर रिमाइंडर क्या है जी वाइं तो असे रिमाइंडर निकालना है यह वेलू देता है या कुल मॉडलस सकते हैं, even count is equal to even plus one, ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं, यह python के लिए है, और c में दोनों तरीके से लिख सकते हैं, तो even count के value क्या हो जाएगी, फिर I के value क्या होगी, 5, 5 छोटा है 11 से, हाँ, फिर आएंगे हम अंदर, 5 modulus to 0 होता है, क्या, नहीं, तो कौन चलेगा इल से, और इल से चलेगा, तो 5 के लिए, odd count बढ़ेगा, और odd count की value क्या होजाएगी, 3 हो जाएगी, फिर I के value क्या होगी, इक value होगी, 6, 6 से चोटा 11 से, अंदर आये, 6HHHH, 0 होता है, क्या, हाँ, होता है, इफ चलेगा, और east, प्लस प्लस होगा, तो इस की value क्या हो जाएगी, एवन काउट की 3 हो जाएगे फिर आई में क्या आएगा आई में 7 आएगा 7 छोटा 11 से हम अंदर आए 7 वुड लश 2 इफ चलेगा नहीं चलेगा इलसी चलेगा और और old count को क्या खरदेगा 4 कर देगा फिर यहां पे क्या आएगा 8 एंदर याट एलसी रहता है क्या होता है even count क्या हो जाएगे 4 जब wayround number आच है तब old countungs increase हो रहा है जब इन इवन नमबर आ रहाता है प्य से हमोru है क्सको और प्रेंट करना है किसको और प्रिंट खार ना है किसको ऑट कांट की यह आप 5 हो जाएगी के जब आ बहुत हो और जाए बहुत हो चाहीगी यह पर यह प्रोसेस चलती रहती है कब तक जब तक क्या ना हो जाती फोल्स है तो यह 1 से लेकर जब तक आया चोटा है 11 से यानि 1 से लेकर 10 तक सारे अगर आप 50 से लेकर 100 तक करना है तो यहां पर 1 लिखें यहां पर क्या लिख दीजे 100 तक तो आए 50 से स्टार्ट होगा यह चेक करेंगा पड़ेगा ओडन पड़ेगा और शिंपल ही बाद स्लाश्ट में और कर वालेंगे तो दोस्तों मैं आसा करता हूं आपको यह समझ में आपको अच्छे तरीके से अब देख अगर पाइफन की बात करूँ तो पाइफन में से मिश्टब लिखना है कुछ भी चाइज निकर करना है सिर्फ पाइफन में क्या करना है जो आप रेंज फंसन यूज करोगे तो रेंज फंसन में पहले वन पास करना है क्या पास करना है फिर क्या पास करना है यहाँ पर 11 फिर क्या पास करना है वन जो हम रेंज फंसन लिखते हैं पाइफन में वन वन 11 एंड वन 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 व वीडियों को लाइक करो, एंड चैनल को सस्क्राइब करो और कमेंट करके बताओ कि वीडियो कैसे लिगी, ठीक हम चलते हैं system के अंदर तो हां दोस्तों आ चुका है system के अंदर मैंने यह पर online gtb खोल के रखा है और मैंने यह आपर c language select करके रहें किस भी लेंग्विज में कोडिंग कर सकते हो यह क्या एक ओनलाइन प्लेटफोर्म है और मैंने यहां पर सी में कोड लिखके रखा है ताकि हमारा टाइम बच्चे हम उसको क्या करते है एक्स्प्लें करते हैं तो देखो हमें क्या करना था वन से लेकर 10 तक जित्ते भी एवन उनको काउंट करना जित्ते ही ओन रॉन को काउंट करना कि इसमें आई को वन से च्टाट किया तब्लस-प्लस किया तो आई में वो सारी वेल्यूस आएगी कुण कोंछँ वन से लेकर 10 तक की फिर हम फोलूप के अंदर i के सारी values आईगी, बट ये if कपप चलेगा, जब i के value क्या रहेगी? even रहेगी और il से कपप चलेगा, जब i के value क्या रहेगी? और जब भी i के value क्या रहेगी? Even रहेगी. तो मैं क्या करूंगा? even count को plus plus करूंगा, means इसकी value क्या होगी? जब भी even if चलेगा तो even count of 1 से बढ़ता जाएगा. और if अभ इन कबब चलेगा जब जब even values होगी. तो even count को count कर लेगा even values को count कर लेगा और जब भी is जब देगा so even out count 1 से सारी out values को का लेगा count कर लेगा count वलिए इसकी value बढ़ती रहेगा तो वही क्या है हमारा count है, और follow से बहार निकल कर, हम print करा देंगे count of all even numbers, even count को, count of all odd numbers, odd count को, देख उसको run करूंगा, तो यह क्या बताएगा, count of all even numbers, 5 और odd numbers, 5, और आपको होता है, once लेकर 10 तक में क्या होते है, 5 even होते है, 5 odd रहते है, आप यहाँ पर कुछ भी कर सकता, आपको once लेकर check करना, 11 तक तो 11 रहने दो, आपको once लेकर check करना है, कहां तक, 51 तक, तो यह क्या बत number से, तो यह count कर सकता है, अब हम चलते हैं क्या, हम चलते हैं python में, और इसके आपको link मिल जाएगी नीचे, description में, वहाँ से आप इसको देख भी सकते हो, download भी कर सकते हो, अगर मैं python की बात करूं, तो python में मुझे same ही करना है, python में भी क्या करना है, even count लिया हमें, उसमें 0 sign कि even count में even numbers count होंगे, odd count में odd numbers count होंगे, फिर वही same for loop, i in range लिखा, and i को 1 से start किया, और i जब तक छोटा है किससे 11 से, तक i क्या होगा, 11 से increase होता रहेगा, अब यहां भी एक if और एक इल से, if कप कप चलेगा, जब-जब even numbers होंगे, और इल से कप कप चलेगा, जब-जब odd numbers बड़ यहां पर increment, decrement operator नहीं होता है, तो यहां मुझे क्या करना पड़ेगा, even count is equal to जब पहली बार चलेगा, तो even count plus 1, तो 0 plus 1, इसमें 1 असान हो जागा, अगली बार अगर चलेगा, तो यह भी क्या करेगा, even counting value को जितनी बार चलता है, इतनी बार एक से क्या करतेता है, increase क प्लस प्लस वन करेगा, और जैसे फोलुक खतम होगा, तो हम count of all even numbers को प्रिंट कर देंगे, और यहां पर even count को प्रिंट कर देंगे, और एक message पिन प्रिंगे, count of all odd numbers, और odd count को क्या कर देंगे, प्रिंट कर देंगे, तो इसको मैं run करके बता आता हूं, जैसे मैं run करूंगा, तो यह क्या बोलेगा काउंट ओफ ओल इवन नंबर से 5 और काउंट ओफ ओल बोड नंबर से 5 इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी अगर मैं आप जाओ की बात करूं तो जाओ में भी सेम कुछ यह नहीं करना है बस इसका सेटप में क्या होगा में क्लास में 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 मतना के अंदर ही drug Lies में में मैंने एवन काउंट को जिडिया में मैंने और क्लास कर्細ड क्या लिए जिडियो लिया एंड फोल लूप में क्या क्या है मैंने हाई- और जी प्लस-प्लस होता रहाएगा एंद में से इस इविक कप-कप चलेगा जब-जब कप से पहले जीरो है तो जब भी चलेगा यह तब तब एक से इंक्रीज होती जाएगे और वहार निकल के हम क्या करेंगे count of all even numbers और यहाँ पर even count value प्रिंट करवा देंगे और count of all odd numbers और यहाँ पर count value प्रिंट करवा देंगे तो इसको run करके बता रहा हूं और मैं जैसे ही run किया आपके साथ में आपका output दिखाए देगा कि count of all even numbers 5 और count of all odd numbers कितने 5 है तो दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी प्लीज वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेर करना थेंक यू मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में